मैं बरेली के अवाज मैं आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ सर्व प्रिथम बरेली की अवाज पbadika की ओर से आपको सिखषग दिवस की हारदिक शुपकाम नाए आप अपने बारे में और सिखषग दिवस के बारे में हमारी दर्शकों को विस्तार से बता under आप सभी का स्वागत करने के अफसर स्वयम ही मिल जाते हैं शिक्षक दिवस पर आप सभी शिक्षकों को चंद लाई समत्पिर करते हुए सुन्दर सुर सजाने को साज बनाते हैं सुन्दर सुर सजाने को साज बनाते हैं नौसिखिये परिंदों को बाज बनाते हैं सुन्दर सुर सजाने को साज बनाते हैं नौसिखिये परंदों को बाज बनाते हैं सुनते हैं चुपचाप शिकायते सब की सुनते हैं चुपचाप शिकायते सब की तब दुनिया बदलने की आवाज बनाते हैं समंदर तो परकता है होसले कश्टियों के शिक्षक डूपती कश्टियों को जहाज बनाते हैं अरे बनाये चाहे कोई चांद पे बुर्जे खलीफा शिक्षक तो कच्ची इंटों से ही ताज बनाते हैं एक बार कुणा शिक्षक डिवस की हार्दिक शुब कामनाए इस समय हमारी जो स्टडी है वो पूर्ण रूप से इंटरनेट पर निर्भर हो गई है तो इसके प्रती आपका क्या नजरिया है और इस बदलाव को लेकर आप क्या सोचती हैं दिखिए हर बदलाव के दो पहलू होते हैं एक सकारात्मक और एक नकारात्मक अगर हम positively इस change को लेते हैं तो बहुत सारी technology के through जो online teaching होती है तो अगर ये online teaching नहीं थी तब बहुत सारे लोग ऐसे थे students और teachers जो इस technology से अनभिग थे जिनको इसकी बहुत ज़दा knowledge नहीं थी बट जैसे जैसे हम बहुत सारे apps के through जब हम teaching करते हैं तो वही जो हमारी knowledge है वो increase होती जाती है और अगर हम online teaching की विवस्ता इस time पर नहीं होती तो शायद teacher student का interaction है वो अभी नहीं हो पाता वो बिलकुल बंध होता तो online teaching के through teacher student का interaction भी बना रहता है और बहुत सारी चीजें जो हमारे जीवन में हम बहुत सारी चीजें हैं जो हम नई सीखते हैं तो यह interaction जो बना रहता है हम उनके touch में रहते हैं वो भी बहुत कुछ हम से सीखते हैं और हम उनको सिखा पाते हैं तो online teaching को अगर हम positively ले तो इसके result भी काफी अच्छे आये हैं देखने को हमें मिले हैं कि बच्चे बहुत कुछ सीख पा रहे हैं और negatively अगर देखें तो बहुत ज़्यादा problems होती है वहाँ पर जहां पर technology का अभाव है या ऐसे जगहां पर networking की area बिलकुल नहीं है जहां पर network नहीं होते हैं तो interior में जो students होते हैं उनको हम वो जो knowledge है वो हम नहीं दे पाते हैं वो उन तक नहीं पहुँच पाती है तो दोनों ही तरीके से अगर हम देखें मैं चाहती हूँ कि किसी भी चीज का जो changes है हमें उसका positive नजरिया ही सुईकार करना चाहिए तो positively अगर देखें तो ये बहुत अच्छा है कि हमारा interaction बना रहता है हम नई knowledge गेन कर पाते हैं और हम अपने बच्चों की touch में बने रहते हैं मैम सिक्षा जगत में आप कितने समय से अपनी सेवाईं दे रही हैं सीवाईं की बात कहें तो मैं बच्चपन से ही मेरा बहुत शौक रहा है कि मैं इस profession में जाऊं और जो भी हम सीखते हैं हम उसको दूसरों को सिखा पाएं तो असल में शिक्षक का माइने अगर हम देखें तो हिंदी में से गुरू भी कहा जाता है तो गुरू का जो शाब्दिक अर्थ है उसको यदि हम संदी विक्षेप करें तो गु मींस होता है अंधिकार और रू मींस होता है प्रकाश तो जो भी हमें उस अंधिकार से प्रकाश की ओर ले जाता है वही सच्चा गुरू कहलाता है सच्चा शिक्षक कहलाता है यदि हम online शिक्षक की बात कर रहे हैं या हम यहाँ पर study की बात कर रहे हैं तो बहुत कुछ चीजें जो हमने नहीं सीखी होती हैं वो हम एक अंधकार में ही होते हैं और जब हम उन चीजों को सीख लेते हैं अपने शिक्षकों के द्वारा तो वो प्रकाश हमारे सामने आ जाता है हम उसको एक प्रकाश उपे में हम उस ग्यान को ले पाते हैं तो यही चीजें हैं कि जिस कभी जो मुझे फील हुआ परस्नली कि अगर हम कुछ भी सीखते हैं कुछ जो हमने अच्छा सीखा है तो हमारी कोशिश होना चाहिए कि वो हम दूसरों को भी सिखा पाएं और शिक्षक का जो प्रोफेशन है वो बहुत ही अच्छा है इस मामले में कि हम अपने गान को दूसरे लोगों तक पहुँचा पाते हैं शिक्षक पे ही देश का भविश निर्भर करता है क्योंकि एक शिक्षक ही है जो देश के भविश का निर्माता कहलाता है वैसे तो पहले गुरू हर बच्चे की जीवन में मा होती है यकिन माता पिता के बाद अगर किसी का स्थान आता है तो सबसे महतफूर जो के बच्चे की जीवन में स्थान होता है वो उसके शिक्षक का ही होता है शिक्षक होने के साथ साथ आप एक समाज सेवी भी हैं तो इसके बारे में आप हमारे दर्शकों को क्या बताना चाहेंगी क्या संदेश देना चाहेंगी जी हमें लगता है कि समाज में आज भी हमारा जो देश है हम 21st century में हैं और देश में बहुत सारी ऐसी बहुत सारा विकास हो रहा है हर जगा के हम नारिश शक्ति करंड की बात करें या हम बाल अपराधों की बात करें पहले बहुत सारा ये चीजें हुआ करती थी बाल में या भूक में वो पर मर जाते हैं भूक के वज़ा से ठंड में उनके पास कपड़े नहीं है जिस वज़ा से वो मर जाते हैं या नारियों पर हम देखे तो अत्याचार हो रहे हैं रेप के केसिस हैं या देहस प्रता है बहुत सारी नारियां ऐसी हैं जो आग लगा लेती हैं दहस की वजा से या ऐसी case उन पर होते हैं तो आज आवशकता है इन समाजिक बोराईयों को दूर करने की इन समाजिक बोराईयों को बिल्कुल समाज से मिटाने की जिससे की हमारी महिलाए हर जगह खुद को सुरक्षित महसूस कर सकें तो इसी के लिए मैंने थोड़ा सा समाज सेवा कि मेरा ये था मंद के हम कुछ च करें समाज के लिए देखिए अपने लिए तो हर कोई निइनसान करता है पर हम मानव तब हैं जब हम अपने साथ साथ हम दूसरों के Welfare Society जो हमने NGO खुला जिसके द्वारा हम ऐसे बच्चों की मदद करते हैं जो शिक्षा नहीं ले पा रहे हैं उनको हम financial भी support करते हैं बाकि हम books वगरा भी उनको provide कराते हैं और जो समाज में एक जागरुकता की बात कहें तो हम हर बुराई को हम चाहते हैं कि हम कुछ ऐसा प्र कि खोजोगे अगर तो ही रास्ते मिलेंगे मंजलों के फित्रत है यह कुछ चल कर नहीं आती बरेली की आवास चैनल का बहुत ही हार्दिक स्वागत हार्दिक आभार गयाबित करती हूं क्योंकि उन्होंने आज अफसर दिया कि मैं अपने विचारों को आप सभी के समुक र अपने चुछ थे ही है यह है।